अज मुझे सीखेंगे एक और कैम का रेक्शन को कैसे की आता है स्टेप बेश्टेप चलिए स्टार्ट करता पहला स्टेप यह देख सकते हैं आप कैम का लिक्शोंट देराखा है इन सभी कंपॉंट्स के क्या नाम पता है सबसे पहला क्या होता है कि जब भी chemical equation आपको दीज जाया या मिले है आपको तो सबसे पहला उसका फंडा यह होता है कि सारे compounds के नाम आपको पता होना चाहिए इसे कहते है natural acid इसे कहते है sodium hydroxide इसे कहते है sodium matter then water step number one में मैंने आपको बताया सारे components के नाम अब आती है second step आते हैं यहां पर आपको आयन के बार में मैं बताऊँगा कि आयन क्या होते है ions क्या होते है ions plus and minus में एक numbers होते हैं जो की different components and elements की अलग-अलग होते है कि किसकी क्या क्या value है hydrogen plus carbon, nitride minus carbon, then sodium plus carbon, then hydroxide minus carbon, then sodium plus carbon, then nitride minus carbon, then hydrogen plus carbon, then hydroxide minus carbon इतना करने के बाद क्या करते हैं अब सबसे जो important है इसको आप break कीजिए plus one, minus one, plus one, minus का बन देखिए आप यहां पर जो सबसे ज़्यादा सीखनी के जोद क्या है plus वाला minus के पास में जाएगा या minus वाला plus के पास जाएगा तो क्या पनेगा H2O release होगा, then sodium, nitride के लिए वही चीज़ करेंगे, आपस में react करेंगे, क्या पनेगा sodium, nitride बनेगा इस प्रकार से क्या होता है, chemical reaction हमें प्राप्त हो चुकी है, यह main जो प्रोडक्ट वो फाइंड हो चुक है, and H2O जो सब प्रोडक्ट यह भी फाइंड हो चुक है यहां पर देखिए plus के 1, then 1, तबी यह formula होना है, then hydrogen, oxide means क्या water भी बना अब देखते हैं making of formula, इंड सभी के formula कैसे बनें, यह भी बहुत जाना जरूरी है, यहां पर hydrogen का 1, then nitride is 1, बनेगा H2O2, आप देख सकते हैं, simple सा, then sodium hydroxide formula देखिए कैसे बना, 1 क्या बना, NH, then sodium nitride, NA का plus 1, then nitride minus 1, formula क्या बना है, NA, NO2, तो आप समझ चुके होंगे कि यह formula कैसे बनते हैं, मैंने सिखाया मारत अत्री निष्टर में